Hello guys welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो मैंने क्रिएट किया है ये ब्यूटीफुल सा मेकअप लुक। मैंने कुछ न्यू प्रोडक्ट्स लिए हैं, उससे मैंने क्रिएट किया है ये Valentine day special makeup look blue smoky eye के साथ, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है इस लिपस्टिक के साथ। तो इस मेकअप लुक को मैंने कैसे क्रिएट किया है, let's get started.
So hi guys, मैंने अपने फेस को अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। उसके बाद मैं अप्लाई करने वाली हूँ यहाँ पे बेबी ऑयल। जॉनसन्स बेबी का बेबी ऑयल है, बहुत ज़्यादा अच्छा होता है विंटर के टाइम में। आप ये चिप चिप भी नहीं करता, आपकी स्किन को लॉन्ग टाइम तक मॉइस्चराइज रखता है, सीरम का काम करता है, आपके फेस पे ग्लो भी देता है। उसके बाद मैं यहाँ पे प्राइमर यूज़ कर रही हूँ, इनसाइट का प्राइमर है, one of the best primer. मतलब इतना स्मूथ कर देता है ना ये आपकी स्किन को कि आपको लगेगा ही नहीं कि ये आपकी स्किन है। उसके बाद मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी का फाउंडेशन स्टिक लिया है। इसका शेड नंबर जो है थोड़ा गलत आ गया था, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत चल रहा है मेरे फेस पे। और ये इसकी जो पैकेजिंग है बहुत ज़्यादा अच्छी है, सिल्वर कलर की पैकेजिंग आती है आउटर एंड इनर पैकेजिंग तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा क्लासी लगता है ये पेन स्टिक, तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। बस शेड गलत आ गया थोड़ा, बट चलने लायक है, तो मैं उसी को अप्लाई कर रही हूँ। और अभी मैंने प्राइमर लगाया तो बहुत ज़्यादा स्मूथली ये जो अप्लाई हो रहा है। उसके बाद ये जो पेन स्टिक है ना, ये ये फाउंडेशन स्टिक जो है बहुत ज़्यादा बटरी सॉफ्ट भी है, तो बहुत ज़्यादा ईजिली अप्लाई हो जाता है और बहुत ज़्यादा ईजिली ब्लेंड भी हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे डैम ब्यूटी ब्लेंडर लिया है और उससे अच्छी तरह से ब्लेंड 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 करूँगी। बहुत ज़्यादा स्मूथ टेक्सचर है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा ईजिली ब्लेंड हो जाता है। अभी मेरी जो फेस को उतनी ज़्यादा कवरेज नहीं मिली है, इसलिए मैं इसकी सेकंड लेयर जो है वो अप्लाई कर रही हूँ। इसके जो कवरेज को है आप बिल्डअप कर सकते हैं, इसके इसकी सेकंड लेयर लगा लीजिए, इसके बाद भी अच्छी तरह से ब्लेंड कर लीजिए। तो अभी आपके देख सकते हैं आप मेरे फेस पे बहुत अच्छी कवरेज जो है इससे मिल गई है। तो इसी तरीके से मैंने इसको अप्लाई कर लिया है और फिर से डैम ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर लूँगी अच्छी तरह से। उसके बाद मैं यहाँ पे हिलारी रोडा का कंसीलर ले रही हूँ, one of the best concealer, my favourite. बहुत अच्छा, मतलब इसका जो शेड है बिल्कुल सही है मेरे फेस के अकॉर्डिंग एंड मैं इसको अच्छी तरह से अप्लाई कर लूँगी। इसके जो कवरेज है बहुत हाई कवरेज है, मतलब फुल कवरेज है ये कंसीलर, तो ये मुझे बहुत पसंद है और ये ख़त्म होने वाला है तो मैं दूसरा लूँगी, लेकिन इस बार सोच रही हूँ स्विस ब्यूटी का ट्राई करूँ, तो इसलिए मैंने इसको अभी नहीं परचेज़ कर रही हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे ब्लू हेवन का लूज़ पाउडर लिया और उससे अपने पूरे बेस को सेट कर लूँगी। बेकिंग नहीं करूँगी क्योंकि अभी विंटर का टाइम चल रहा है तो स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा लाइटली हैंड से मैंने अपने पूरे बेस मेकअप को जो है सेट कर लिया है। इस तरीके से इसके साथ एप्लीकेटर मिलता है, बहुत ज़्यादा ईजिली अप्लाई हो जाता है। यहाँ पे मैंने मार्स का पैलेट लिया है, आई शेडो पैलेट।
बहुत ज़्यादा viral आई शेडो पैलेट कह सकते हैं और बहुत ज़्यादा अच्छा भी है, इसलिए viral है क्योंकि इसके जो कलर है बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है। यहाँ पे मैंने डार्क ब्राउन का कलर लिया है और उसको अपने क्रीज लाइन पे डिफाइन करने के लिए यूज़ किया है। एंड फिर उसके बाद मैंने ब्लू कलर का शेड लेके मैट है तो उससे उसको मैं पहले ब्रश से अप्लाई करी थी, ब्रश से उतनी अच्छे से अप्लाई नहीं हुआ तो मैं अपने फिंगर टिप की हेल्प से ही इसको अप्लाई कर रही हूँ। इससे बहुत ज़्यादा अच्छे से अप्लाई हो गया। उसके बाद मैं यहाँ पे एन वाई का लाइनर ले रही हूँ। इसकी जो टिप है बहुत पसंद है मुझे क्योंकि बहुत अच्छा विंग जो लाइनर होता है इसे ड्रॉ हो जाता है। तो मैं इससे विंग लाइनर जो है वो ड्रॉ कर रही हूँ। तो मैंने ज़्यादा विंग नहीं की लगाया है और इसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ एन वाई का वाइट काजल। तो मैंने सोचा हमेशा ब्लैक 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 करते करते थोड़ा बोर हो गई थी तो थोड़ा अलग लुक के लिए मैंने वाइट काजल अप्लाई कर लिया। अप्लाई करने के बाद मैंने एक एंगुलर ब्रश लिया है एंड एंगुलर ब्रश लिया और उससे अपने वाटर लाइन के नीचे ब्लैक आई शेडो स्मच कर रही हूँ। इससे वाइट काजल जो है मेरे पे थोड़ा अजीब लगता है, इसलिए मैं अगर उसके नीचे ब्लैक काजल या फिर कुछ भी अप्लाई कर लेती हूँ तो अच्छा लगने लग जाता है। तो मैंने अप्लाई कर लिया, उसके बाद मैंने एक फ्लफी ब्रश लिया, उससे कंटोरिंग कर ली अपने फेस की पूरी। एंड उसके बाद यहाँ पे ब्लशर लिया, ये मैंने न्यू परचेज़ है। मैंने हंड्रेड रुपीज़ में ये ब्लशर लिया है, बहुत ज़्यादा अच्छा ब्लशर है। इसमें थोड़े सा सिमर पार्टिकल्स भी हैं, लेकिन उतने ज़्यादा नहीं है। बिल्कुल मैट फिनिशिंग ही देता है और इसके साथ जो ब्रश मिलता है उसी से मैं अपना ब्लश जो है अप्लाई कर लूँगी। ये नाइट में पार्टी मेकअप लुक है, इसलिए मैंने ब्लश जो है थोड़ा ज़्यादा ही अप्लाई किया है। उसके बाद मैंने हिलारी रोडा का हाईलाइटर पैलेट लिया, उसमें से मैंने शिमर सिल्वर कलर का हाइलाइटर जो है वो मेरी स्किन को लगता है, मुझे सूट करता है तो इसलिए मैं उसी को अप्लाई कर रही हूँ अपने पूरे फेस पे जहाँ मुझे नीड है, जहाँ मुझे ज़रूरत है अपने चिक्स पे, नोज़ पे एंड थोड़ा सा लिप्स के पास। यहाँ पे अच्छी तरह से अप्लाई कर लूँगी हाइलाइटर। उसके बाद मैंने इन साइड का मेकअप फिक्सर लिया और उसको मैं अपने डाइम ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छी तरह से डैप डैप कर लूँगी ताकि मेरा जो मेकअप है वो सेट हो जाए और लॉन्ग लास्टिंग हो, बहुत टाइम तक टिके। इसके लिए मैंने इसको डैप डैप कर लिया है। कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं, बहुत अच्छी फ्रेगनेंस है और इसके साथ ये आपके फेस को साइन भी देता है। और यहाँ पे मैं स्विस ब्यूटी का आईब्रो पेंसिल यूज़ कर रही हूँ, इसका डार्क ब्राउन आईब्रो पेंसिल है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। न्यू परचेज़ है ये भी मेरा, मैंने सिर्फ थर्टी सेवन रुपीज़ में इसको परचेज़ किया है। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ लिपस्टिक, ये है ब्लू हेवन की लिपस्टिक, बहुत ज़्यादा अच्छा शेड है इसका, तो मैं इसको अप्लाई कर लूँगी। ये इस मेकअप लुक के साथ ये लिपस्टिक जो है बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। उसके बाद मैंने यहाँ पे ब्लू हेवन का ही मस्कारा लिया है, ये मस्कारा भी बहुत ज़्यादा अच्छा है और बहुत लोग इसे यूज़ करते हैं। रिव्यू भी आपने देखा होगा, बहुत अच्छा रिव्यू है इसका। तो यहाँ पे मेरा मेकअप लुक जो है वो कंप्लीट हो चुका है। आप लोगों को कैसा लगा बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and see you soon.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company.